दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel access academy में। साथियों, UP triple S C PT exam की बेहतर तैयारी के लिए आपके अपने YouTube channel access academy पे घटना चक्र महत्वपूर्ण अध्ययन सामग्री वाले बुक से टॉपिक वाइज वीडियो सीरीज शुरू की गई है। उसी क्रम में आज भारतीय इतिहास में मध्यकालीन इतिहास के अंतर्गत हम सभी लोग मुगल साम्राज्य और मराठाओं से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को पढ़ेंगे। तो आप सभी से निवेदन है वीडियो अंत तक जरूर देखें, जिससे वीडियो में शेयर की गई सारी जानकारी को आप आसानी से समझ सकें। तो साथियों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए और जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट करें उनसे निवेदन है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे हम आपकी तैयारी को फ्री ऑफ कॉस्ट कराने के लिए जो भी वीडियो अपलोड करें उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो और सबसे पहले मुगल साम्राज्य पढ़ते हैं, उसके बाद में मराठाओं से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को पढ़ेंगे। साथियों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, मुगल साम्राज्य की स्थापना भारत में बाबर के द्वारा की गई थी। तो बाबर का पूरा नाम जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था और पानीपत का प्रथम युद्ध 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को बाबर तथा लोदी वंश के अंतिम शासक इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था और इस युद्ध में बाबर विजयी रहा था और इब्राहिम लोदी परास्त हो गया था। और उसी युद्ध के बाद में 27 अप्रैल 1526 को बाबर ने अपने आप को बादशाह घोषित कर भारत में मुगल साम्राज्य की नींव डाली। तो प्रश्न पूछा जा सकता है कि पानीपत का प्रथम युद्ध किन दो लोगों के मध्य हुआ था? तो एक बाबर और दूसरा लोदी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। भारत में सर्वप्रथम पानीपत की पहली लड़ाई में तोपों का प्रयोग किया गया था। आगे खानवा का युद्ध 17 मार्च 1527 को बाबर और राणा सांगा के मध्य हुआ था। खानवा के युद्ध में बाबर द्वारा जिहाद का नारा दिया गया था। तो पूछ लिया जाता है कि बाबर के द्वारा जिहाद का नारा किस युद्ध में दिया गया? तो खानवा के युद्ध में दिया गया था। इस युद्ध में राणा सांगा पराजित हुआ था और बाबर विजयी हुआ था। इसी युद्ध में विजयश्री मिलने के उपरांत बाबर ने गाजी यानी काफिरों को मारने वाला की उपाधि धारण की थी। तो बाबर ने गाजी की उपाधि किस युद्ध के बाद धारण की थी? तो खानवा के युद्ध के बाद धारण की थी। घाघरा का युद्ध 5 मई पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी को बाबर और महमूद लोदी के मध्य हुआ था। इस युद्ध में बाबर विजयी हुआ। बाबर का अंतिम युद्ध था और बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी या बाबरनामा में जिन दो हिंदू राज्यों का उल्लेख किया है उनमें एक विजयनगर है तथा दूसरा मेवाड़ है। आगे है अकबर ने अब्दुल रहीम खाने खाना द्वारा बाबरनामा का फारसी भाषा में रूपांतरण करवाया था। 26 जून उन्नीस सौ उनतालीस को चौसा के युद्ध में हुमायूं को शेर शाह से पराजित होना पड़ा और इसी युद्ध में निजाम नामक भिश्ती ने हुमायूं की जान बचाई थी।
17 मई 1540 को कन्नौज या बिलग्राम के युद्ध में भी हुमायूं और शेरशाह सूरी का आमना सामना हुआ, जिसमें हुमायूं को शेरशाह सूरी से करारी पराजय का सामना करना पड़ा और विवश होकर हुमायूं निर्वासित की भांति इधर उधर भटकने लगा था। 22 जून 1955 को सरहिंद युद्ध की विजय ने हुमायूं को एक बार पुनः उसका खोया राज्य वापस दिला दिया। शेरशाह ने पुराने घिसे पिटे सिक्कों के स्थान पर शुद्ध सोने के एवं चांदी एवं तांबे के सिक्कों का प्रचलन किया। शेरशाह ने शुद्ध चांदी का रुपया 178 ग्रेन तथा तांबे का दाम 380 ग्रेन चलाया था। रुपया और दाम की विनिमय दर एक अनुपात चौसठ थी। हाजी बेगम ने अपने पति हुमायूं के मकबरे का निर्माण दिल्ली दीन पनाह में पंद्रह ईस्वी में करवाया था। तो हुमायूं के मकबरे का निर्माण कहाँ हुआ है? दिल्ली के दीन पनाह में हुआ है। और किसने करवाया था? तो हा, हाजी बेगम ने करवाया था। आगे शेर शाह सूरी ने मारवाड़ के युद्ध में राजपूतों के शौर्य पराक्रम से प्रभावित होकर कहा कि मात्र एक मुट्ठी भर बाजरे के चक्कर में मैंने अपना साम्राज्य खो दिया होता। शेर शाह का मकबरा बिहार के शाहाबाद के सासाराम नामक स्थान पर एक तालाब के बीचों बीच ऊंचे चबूतरे पर बना हुआ है। कई बार पूछा गया क्वेश्चन है कि शेरशाह का मकबरा कहाँ स्थित है, तो बिहार के शाहाबाद के सासाराम नामक स्थान पर स्थित है। दिल्ली स्थित पुराना किला के भवनों का निर्माण शेरशाह सूरी ने करवाया था। यहाँ किला एक कुहना मस्जिद और शेरे मंडिल आदि भवन शेरशाह द्वारा बनवाए गए थे। कृषकों की मदद के लिए शेरशाह ने पट्टा एवं कबूलियत प्रथा जो है अपनाई थी। कौन सी प्रथा अपनाई गई थी? पट्टा और कबूलियत प्रथा प्रारंभ की गई थी। अकबर ने सर्वप्रथम कछवाहा राजपूतों से वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। बिहारी मल यानी जिन्हें भारमल कहा जाता है, वो पहला राजपूत राजा था जिसने स्वेच्छा से अकबर की अधीनता स्वीकार की थी। प्रश्न पूछा जाता है कौन सा पहला राजपूत राजा था जिसने स्वेच्छा से अकबर की अधीनता स्वीकार की थी, तो वो बिहारी मल, जिसका असली नाम भारमल था। अकबर ने सूफी मत में अपनी आस्था जताते हुए चिश्तिया संप्रदाय का समर्थन किया था। माहम अनगा के पुत्र अधम खां को पंद्रह ईस्वी में अकबर ने स्वयं मारा था, क्योंकि उसने अकबर के प्रधानमंत्री अतका खां की हत्या कर दी थी। दुर्गावती गोंडवाना के हिंदू राज्य की योग्य शासिका थी। अकबर के आक्रमण पंद्रह ईस्वी के फलस्वरूप शत्रु से घिर जाने पर इस वीर रानी ने आत्महत्या कर ली थी। अगला पॉइंट है, हल्दी घाटी युद्ध के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य राणा प्रताप को अपने अधीन लाना था। तो हल्दी घाटी युद्ध के पीछे मुख्य उद्देश्य अकबर का यही था कि राणा प्रताप को अपने अधीन लाया जा सके।
आगे देखते हैं, अकबर ने अप्रैल 1576 में मान सिंह के नेतृत्व में 5000 सैनिकों को राणा प्रताप के विरुद्ध भेजा था। राणा प्रताप की मृत्यु के बाद उनके पुत्र राणा अमर सिंह ने 1615 ईस्वी में जहांगीर से संधि की थी। मुगल शासन व्यवस्था को स्थापित करने का श्रेय अकबर को ही है। अपनी उदार धार्मिक नीति के अंतर्गत अकबर ने पंद्रह ईस्वी में दास प्रथा, पंद्रह में तीर्थ यात्रा पर कर तथा पंद्रह ईस्वी में जजिया कर को समाप्त कर दिया था। अकबर ने पंद्रह ईस्वी में घोड़ों को दागने की प्रथा का पुनः प्रचलन किया, जिससे सेनापति अपने घोड़े ना बदल सकें। पंद्रह ईस्वी में अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था के आधार पर सैनिक संगठित किए। अकबर की मनसबदारी व्यवस्था दशमलव प्रणाली पर आधारित है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अकबर की मनसबदारी व्यवस्था किस प्रणाली पर आधारित थी? तो दशमलव प्रणाली पर आधारित थी। मुगल मनसबदारी प्रणाली मध्य एशिया से ली गई थी। मुगल बादशाह अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था अपने शासनकाल के ग्यारहवें वर्ष में प्रारंभ की थी। अकबर के शासनकाल में भू राजस्व वसूली के लिए जाप्ती प्रणाली का प्रचलन हुआ था। तो भू राजस्व वसूली के लिए कौन सी प्रणाली आई? जाप्ती प्रणाली का प्रचलन हुआ था। कुछ प्रमुख मुगल शासक उनके वास्तविक नाम और उनकी उपाधियों को देखते हैं। तो बाबर, इसकी उपाधियां थी पादशाह, मिर्जा और गाजी। हुमायूं की उपाधियां थी नसरुद्दीन मोहम्मद। अकबर की वास्तविक नाम और उपाधियां हैं जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर और बादशाह गाजी। जहांगीर की लिए नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर और बादशाह गाजी, ये इनके पूरे नाम और उपाधियां हैं। शाहजहां के लिए अबुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन, मोहम्मद साहिब किरण एसानी और औरंगजेब अबुल मुजफ्फर मुहुद्दीन मोहम्मद औरंगजेब, बहादुर आलमगीर बादशाह गाजी। अब बाकी मुअज्जम मोहम्मद मुअज्जम बहादुर शाह, मुइजुद्दीन जहांदर शाह, अजीजुद्दीन आलमगीर द्वितीय, अली गौहर शाह आलम द्वितीय, रफ़ीउद्दौला शाहजहां द्वितीय और रोशन अख्तर मोहम्मद शाह के नाम से जाने गए। आगे देखते हैं, अकबर ने अपने शासन के चौबीसवें वर्ष 1580 ईस्वी में आईने दहसाला यानी टोडरमल बंदोबस्त नामक नई कर प्रणाली को शुरू करके मुगल कालीन व्यवस्था को स्थायी स्वरूप प्रदान किया। इस प्रणाली का वास्तविक प्रणेता राजा टोडरमल को माना जाता है, इसी कारण इसे टोडरमल बंदोबस्त भी कहते हैं। अकबर कालीन भू राजस्व व्यवस्था की दहसाला पद्धति को बंदोबस्त व्यवस्था के नाम से भी जाना जाता है।
जहांगीर के समकालीन मोहसिन फानी ने अपनी रचना दबिस्तान ए मजाहिब में पहली बार दीन इलाही का एक स्वतंत्र धर्म के रूप में उल्लेख किया था। तुर्की सुल्तान का महल इतना सुंदर है कि पर्सी ब्राउन ने इसे स्थापत्य कला का मोती कहा है। तो तुर्की सुल्तान के महल को किस विद्वान ने स्थापत्य कला का मोती कहा है? तो पर्सी ब्राउन ने कहा है। अकबर ने पंद्रह सौ बयासी में तौहीद ए इलाही या दीन इलाही नामक नए धर्म की स्थापना की। इस नवीन संप्रदाय का प्रधान पुरोहित अबुल फजल था। हिंदुओं में केवल बीरबल ने इसे स्वीकार किया था। अब कुछ मुगलकालीन साहित्यों के बारे में बात कर लेते हैं, जैसे बाबरनामा के लेखक बाबर हैं, हुमायूं नामा के गुलबदन बेगम हैं, बहुत बार पूछा जाता है। अकबरनामा के अबुल फजल हैं, तुजुके जहांगीरी के जहांगीर हैं और पादशाह नामा के अब्दुल हमीद लाहौरी हैं। आगे देखते हैं, खुलासत उत तवारीख के सुजान राय हैं, फुतुहात ए आलमगीरी के ईश्वरदास नागर हैं, नुस्खा ए दिलकुशा के भीमसेन बुरहानपुरी हैं, तबकात ए अकबरी के निजामुद्दीन अहमद हैं। अकबर ने अपने राजकवि फैजी की अध्यक्षता में एक अनुवाद विभाग की स्थापना की थी और अकबर के आदेश से महाभारत के विभिन्न भागों का रज्मनामा नाम से फारसी में अनुवाद नकीब खां, बदायूनी तथा फैजी आदि विद्वानों के सम्मिलित प्रयत्नों से किया गया। बदायूनी ने रामायण का, फैजी ने लीलावती का तथा अबुल फजल ने का, कालियादमन का फारसी में अनुवाद किया था। अकबर के दरबार के प्रसिद्ध ग्रंथकर्ताओं में सबसे प्रमुख कश्मीर का मोहम्मद हुसैन था, जिस जिसे अकबर ने जरी कलम की उपाधि प्रदान की थी। हरविजय सूरी वह जैन साधु था जो अकबर के दरबार में कुछ वर्ष तक रहा एवं जिसे जगत गुरु की उपाधि से सम्मानित किया गया था। मुगल दरबार में एक अन्य विद्वान जिन चंद्र सूरी भी रहते थे, जिन्हें युग प्रधान की उपाधि प्रदान की गई थी। अब देखते हैं मुगल कालीन विद्वान अबुल फजल ने अमेरिका की खोज का उल्लेख किया है। अब अकबर द्वारा किए गए कुछ प्रमुख सुधारों के बारे में देखते हैं, कब किए गए और किस वर्ष किए गए हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दास प्रथा का अंत पंद्रह सौ बासठ ईस्वी, तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी, जजिया कर की समाप्ति पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी और इबादत खाना की स्थापना पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी, महजर की घोषणा पंद्रह सौ उन्नासी ईस्वी और दीन इलाही की घोषणा पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में। ये इंपॉर्टेंट है, जजिया कर वाला इंपॉर्टेंट है और दास प्रथा और तीर्थ यात्रा वाले इंपॉर्टेंट हैं, इनको आप सभी लोग आसानी से याद रखें। आगे देखते हैं, आगे बात करते हैं रॉल फिंच पंद्रह सौ तिरासी से छियासी ईस्वी फतेहपुर सीकरी और आगरा पहुंचने वाला पहला अंग्रेज व्यापारी था। अकबर ने फतेहपुर सीकरी में 1575 ईस्वी में इबादत खाने की स्थापना की, जिसका मुख्य उद्देश्य दार्शनिक एवं धार्मिक विषयों पर वाद विवाद करना था। 1578 ईस्वी में इसने सभी धर्मावलंबियों के लिए इबादत खाने के द्वार खोल दिए थे। अब प्रमुख मुगल बादशाह और उनके मकबरे देखते हैं तो बाबर का मकबरा काबुल में है, हुमायूं का दिल्ली है, अकबर का आगरा सिकंदरा में है, जहांगीर का लाहौर शाहदरा में है और शाहजहां का आगरा में है। और औरंगजेब औरंगाबाद दौलताबाद में है। और अकबर ने समस्त धार्मिक मामलों को अपने हाथों में लेने के लिए पंद्रह सौ उन्नासी ईस्वी में मजहरनामा की घोषणा की थी। यह मजहरनामा अबुल फजल के पिता शेख मुबारक ने तैयार किया था और मजहर को स्मिथ और बुलजले हेग ने अचूक आज्ञापत्र कहा है। मजहर जारी करने के बाद अकबर ने सुल्तान आदिल या इमाम आदिल की उपाधि धारण की थी। आगरा के किले में 1605 ईस्वी में जहांगीर का राज्याभिषेक 22 वर्ष 24 दिन की अवस्था में और उसने नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर बादशाह गाजी की उपाधि धारण करके प्राप्त किया था। आगे देखते हैं, दो अस्पा एवं सिंह अस्पा प्रथा जहांगीर ने चलाई थी, कई बार पूछा जाता है। 1615 ईस्वी में राणा अमर सिंह तथा मुगल बादशाह जहांगीर के मध्य चित्तौड़गढ़ की संधि हुई थी। आप प्रसिद्ध स्थापत्य स्थल निर्माणकर्ता एवं उनके वर्ष के बारे में देखते हैं तो आगरा फोर्ट अकबर ने इसका निर्माण 1565 से 73 ईस्वी में करवाया। फतेहपुर सीकरी भी अकबर के द्वारा निर्माण कराया गया 1571 से 85 के मध्य और चार मीनार का निर्माण कुली कुतुब शाह ने पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में कराया। निशात बाग आसिफ खान ने 1633 ईस्वी में इसका निर्माण कराया और ताजमहल का निर्माण शाहजहां ने 1631 से 1648 के मध्य कराया। जामा मस्जिद शाहजहां ने 1650 से 1656 और लाल किला शाहजहां ने 1638 से 48 ईस्वी में कराया। हवा महल जयपुर में सवाई प्रताप सिंह ने इसका निर्माण 1799 ईस्वी में हुआ। अब आगे देखते हैं, विलियम हॉकिंस 1608 से 1611 ईस्वी जहांगीर के दरबार आगरा में भेजा जाने वाला ब्रिटिश राजा जेम्स प्रथम का अंग्रेज राजदूत था तथा मुगल दरबार में उपस्थित होने वाला पहला अंग्रेज था। जहांगीर के दरबार में आने वाले दूसरे शिष्टमंडल का नेतृत्वकर्ता सर थॉमस रो जहांगीर से अजमेर में मिला था, वो था। जहांगीर ने हाकिंस को इंग्लिश खा की उपाधि देकर आर्मीनिया की एक स्त्री से उसका विवाह कर दिया।
पीटर मुंडी ब्रिटेन का यात्री था जो शाहजहां के समय आया था। जहांगीर के समय के सर्वोत्कृष्ट चित्रकार उस्ताद मंसूर और अबुल हसन थे। सम्राट जहांगीर ने उन दोनों का क्रमशः नादिर उल अस्त्र यानी उस्ताद मंसूर तथा नादिर उद जमा अबुल हसन की उपाधियां प्रदान की थी। उस्ताद मंसूर प्रसिद्ध पक्षी विशेषज्ञ चित्रकार था, जबकि अबुल हसन को व्यक्ति चित्र में महारत हासिल थी। जहांगीर ने अपनी आत्मकथा फारसी भाषा में लिखी है और उसका नाम तुझके जहांगीरी रखा गया है। एतमादुद्दौला का मकबरा नूरजहां ने 1622 से 28 ईस्वी के मध्य में अपने पिता मिर्जा गयास बेग की याद में बनवाया। यह पहली कृति है जो पूर्णतया संगमरमर से बनाई गई है। शेख सलीम चिश्ती का मकबरा फतेहपुर सीकरी में है। शेख निजामुद्दीन औलिया का मकबरा दिल्ली में है और लाडली बेगम शेर अफगान एवं मेहरुन्निसा की पुत्री थी, जिसकी शादी जहांगीर के पुत्र शहर आर से हुई थी। आगे देखते हैं, महावत खान ने वर्ष 1626 ईस्वी में जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह किया था और 5 फरवरी पंद्रह सौ बानवे को लाहौर में शहजादा खुर्रम का जन्म हुआ था। अब मुगल शासक और उनके प्रसिद्ध नामों के बारे में देखते हैं। तो सबसे औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता है, जहांदार शाह को लंपट मूर्ख और फर्रुख सियर को घृणित कायर कहा जाता है, रबी उद्दरजात को कठपुतली शासक कहा जाता है, मोहम्मद शाह को रंगीला बादशाह के नाम से जाना जाता है, बहादुर शाह प्रथम को शाह बेखबर के नाम से भी जाना जाता है और बहादुर शाह द्वितीय को जफर के नाम से जाना जाता है। आगे देखते हैं, आगे है उसकी माता मारवाड़ के शासक उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई थी। 1612 ईस्वी में आसफ खां की पुत्री अर्जुमंद बानो बेगम से उसका विवाह हुआ, जो बाद में इतिहास में मुमताज महल के नाम से विख्यात हुई। 1628 ईस्वी में शाहजहां अबुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मोहम्मद साहिब किरण सानी की उपाधि धारण कर गद्दी पर बैठा। दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण शाहजहां ने ही करवाया था। आगे देखते हैं, उपनिषदों का फारसी अनुवाद शाहजहां के शासनकाल में शाहजादे दारा शिकोह ने सिर्र ए अकबर शीर्षक के तहत किया। दारा को उसकी सहिष्णुता एवं उदारता के लिए लेनपूल ने लघु अकबर की संज्ञा दी है। तो लघु अकबर किसे कहा जाता है? तो दारा को कहा जाता है। किसने कहा है? लेनपूल ने कहा। शाहजहां ने भी दारा को शाह बुलंद इकबाल की उपाधि प्रदान की थी। मुगल बादशाह शाहजहां ने बलबन द्वारा प्रारंभ ईरानी दरबारी रिवाज सिजता समाप्त कर दिया था। मुगल बादशाह औरंगजेब का राज्याभिषेक दो बार हुआ था। मध्य प्रदेश में स्थित उज्जैन के निकट धर्मत नामक स्थान पर 15 अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन को औरंगजेब तथा दारा शिकोह के मध्य युद्ध हुआ था। आगे है ये उत्तराधिकार के युद्ध थे। सामूगढ़ का युद्ध 29 मई सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी को औरंगजेब और मुराद की संयुक्त सेनाओं एवं दारा शिकोह के मध्य हुआ था, जिसमें दारा शिकोह पराजित हुआ था। उत्तराधिकार का अंतिम युद्ध देवराई था, जिसमें भी औरंगजेब विजयी रहा था और बाद में वही है जो है शासक बनता है।
औरंगजेब ने बीजापुर सोलह सौ छियासी ईस्वी एवं गोलकोंडा सोलह सौ सत्तासी पर आधिपत्य जमा लिया था। औरंगजेब के शासनकाल के दौरान मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे। किसके शासनकाल में सेना में सर्वाधिक सेनापति हिंदू थे? तो वो औरंगजेब के शासनकाल में थे। औरंगजेब के शासनकाल में कुल सेनापतियों में इकतीस दशमलव छह प्रतिशत हिंदू थे, जिसमें मराठों की संख्या आधे से अधिक थी। अकबर के काल में यह अनुपात बाईस दशमलव पाँच प्रतिशत था तथा शाहजहां के काल में बाईस दशमलव चार प्रतिशत था। अकबर महान ने अपने साम्राज्य से जजिया कर की समाप्ति की घोषणा की थी, किंतु औरंगजेब ने इसे सोलह सौ उनासी ईस्वी में पुनर्जीवित कर दिया, यानी पुनः आरोपित कर दिया। औरंगजेब ने औरंगाबाद में अपनी प्रिय पत्नी राबिया उद दौरानी के मकबरे का निर्माण सोलह सौ इक्यावन से इकसठ में कराया था। इसे बीबी का मकबरा भी कहा जाता है और इसको द्वितीय ताजमहल भी कहा जाता है। मेहरुन्निसा औरंगजेब की पुत्री थी। औरंगजेब ने जहां आरा को शाहिबात उज जमानी की उपाधि भी प्रदान की थी। दिल्ली के लाल किले में औरंगजेब ने मोती मस्जिद का निर्माण कराया था। मुगल प्रशासन में मुहतसिब जन आचरण के निरीक्षण विभाग का प्रधान अधिकारी को कहा जाता था। वेश्याओं को नगर से निष्कासित कर एक नए स्थान पर बसाया गया और उसका नाम शैतानपुरी रखा गया। मनसबदारी व्यवस्था के अंतर्गत तैंतीस वर्ग थे। अकबर ने चालीसवें वर्ष में जात एवं सवार जैसे दोहरी व्यवस्था लागू की। मुगल प्रशासनिक शब्दावली में माल शब्द भू राजस्व से संबंधित था। पूछा जा सकता है कि मुगल प्रशासनिक शब्दावली में माल शब्द किससे संबंधित था, तो भू राजस्व से संबंधित था। आगे देखते हैं, पुर्तगालियों द्वारा सोलह सौ पाँच में तंबाकू भारत लाया गया। अकबर द्वारा राम सीता की आकृतियों और राम सी देवनागरी लेख से युक्त सिक्के चलाए थे। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मुगल काल में टकसाल के अधिकारी को दरोगा कहा जाता था और चांदी का सिक्का रुपया कहलाता था और दाम अकबर द्वारा चलाया गया तांबे का सिक्का था। चित्रकला के क्षेत्र में मुगल शैली का प्रारंभ हुमायूं ने किया था। अकबर ने अनेक ग्रंथों को चित्रित करवाया था। इसमें सर्वप्रथम दास्तान ए अमीर हमजा है। जहांगीर के काल को मुगल चित्रकला का स्वर्ण कहा, युग कहा जाता है और औरंगजेब ने संगीत को इस्लाम विरोधी मानकर उस पर पाबंदी लगा दी थी। औरंगजेब के काल में सर्वाधिक संगीत की पुस्तकें लिखी गई हैं। औरंगजेब संगीत विरोधी होने के बावजूद स्वयं एक कुशल वीणा वादक था। तोड़ी राग प्रातःकालीन गाया जाने वाला राग था और हरिदास संप्रदाय के संगीत अर्चना केंद्रों की संख्या पांच थी। वह गायन और वादन दोनों कलाओं में प्रवीण थे। अनेक इनके अनेक शिष्य थे, जिनमें से तानसेन, बैजू बावरा, गोपाल नायक, मदन लाल का नाम उल्लेखनीय है।
आगे देखते हैं, अकबर के शासनकाल के दौरान तानसेन और स्वामी हरिदास प्रमुख ध्रुपद गायक थे। तानसेन अकबर के दरबार का प्रसिद्ध संगीतज्ञ था और तानसेन का मूल नाम रामतनु पांडे था। अकबर ने तानसेन को कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि प्रदान की थी। विलास का जहांगीर के दरबार का एक और प्रमुख संगीतज्ञ था। माहम अनगा ने दिल्ली के पुराने किले में खैरुल मंजिल अथवा खैरुल मंजिल नामक मदरसे की स्थापना कराई थी, जिसे मदरसा ए बेगम भी कहा जाता था। अब कुछ मुगल काल के प्रमुख लेखक और उनकी पुस्तकों के बारे में देखते हैं। निजामुद्दीन अहमद की पुस्तक तबकाते अकबरी, अब्बास का सरवानी की तारीख शेरशाही, हसन निजामी की ताजुल मासिर और मिर्जा मोहम्मद काजिम की आलमगीर नामा, चंद्रभान ब्रह्मज्ञान की चहार चमन और मोतमिद खां की इकबालनामा ए जहांगीरी थी। आगे देखते हैं अब अब्दुल हमीद लाहौरी शाहजहां के शासनकाल का एक राजकीय इतिहासकार था। उसने अपनी पुस्तक पादशाह नामा में शाहजहां कालीन इतिहास का वर्णन किया है। 1707 ईस्वी में औरंगजेब की मृत्यु के बाद उसके तिरसठ वर्षीय पुत्र मुअज्जम यानी शाह आलम ने बहादुर शाह प्रथम के नाम से सत्ता संभाली और शाहजहां द्वारा बनवाए गए प्रसिद्ध मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक मोहम्मद शाह था, जिसका शासनकाल 1719 से 1748 ईस्वी था। शाह आलम द्वितीय का कार्यकाल सत्रह से 1806 ईस्वी तक था। उसका वास्तविक नाम अली गौहर था। फारसी मुगलों की राजभाषा थी और नस्तालीक एक फारसी लिपि है जो मध्यकालीन भारत में प्रयुक्त होती थी। मुगल बादशाह औरंगजेब नस्तालीक तथा शिकस्त लिखने में निपुण था और अज अजमेर की किशनगढ़ की रियासत के राजा सावंत सिंह सत्रहवीं अठारहवीं सदी का वैष्णव उपनाम नागरीदास यानी राधा का सेवक था। रामचंद्रिका एवं रसिक प्रिया हिंदी कविता के रीतकालीन कवि केशवदास, जिनका समय 1555 से 1617 ईस्वी की रचनाएं हैं। चौथे गुरु रामदास के समय में मुगल बादशाह अकबर ने उन्हें 500 बीघा भूमि दान में दी, जिसमें एक प्राकृतिक तालाब भी था। सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव ने 1604 ईस्वी में सिखों के पवित्र ग्रंथ आदि ग्रंथ का संकलन किया था और राजकुमार अमीर खुसरो की सहायता करने के कारण जहांगीर ने गुरु अर्जुन देव को फांसी पर चढ़वा दिया था। गुरु अर्जुन देव ने तरन तारन और करतारपुर नामक नगर बसाए तथा मसनद प्रथा चलाई, जिसके अनुसार सिखों को अपनी आय का दसवां भाग गुरु को देना पड़ता था।
सिख संप्रदाय के आदि ग्रंथ अथवा गुरु ग्रंथ साहिब में सिखों के छह गुरुओं, अनेक हिंदू भक्तों तथा कबीर, बाबा फरीद, नामदेव और रैदास के उपदेश समाहित हैं। अब प्रमुख सिख गुरु और उनके कार्यों को देखते हैं। गुरु नानक सिख धर्म की स्थापना की इन्होंने, गुरु अंगद गुरुमुखी लिपि की शुरुआत की है, गुरु रामदास अमृतसर नगर की स्थापना की है, गुरु अर्जुन देव ने आदि ग्रंथ का संकलन किया है और गुरु अर्जुन देव ने स्वर्ण मंदिर का निर्माण कराया है। और फिर गुरु अर्जुन देव ने, गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। आगे देखते हैं, गुरु अर्जुन देव तथा गुरु तेग बहादुर को तत्कालीन शासकों क्रमशः जहांगीर और औरंगजेब द्वारा मृत्युदंड दिया गया था। सिखों के दसवें और अंतिम गुरु गोविंद सिंह की नांदेड़ महाराष्ट्र में एक अफगान सरदार द्वारा हत्या कर दी गई थी। खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह ने सोलह सौ निन्यानवे में बैसाखी के दिन आनंदपुर साहिब में की थी। बंदा बहादुर का मूल नाम लक्ष्मण देव अथवा लच्छन देव था। आगे देखते हैं, हैदराबाद के स्वतंत्र राज की स्थापना 1724 ईस्वी में चिनकिलिच खां उर्फ निजामुल मुल्क ने की थी और 18वीं शताब्दी का सबसे श्रेष्ठ राजपूत राजा आमेर का सवाई जय सिंह था। जय सिंह ने दिल्ली, जयपुर, उज्जैन, बनारस और मथुरा में आधुनिक उपकरणों से युक्त वेधशालाएं बनवाई। अब आगे देखते हैं मराठाओं के बारे में क्या है इंपॉर्टेंट फैक्ट, उनको भी डिस्कस कर लेते हैं। शिवाजी का जन्म शिवनेर के दुर्ग में हुआ था और शिवाजी ने सत्रह ईस्वी में राज्याभिषेक के बाद छत्रपति की उपाधि धारण की थी। और छत्रपति शिवाजी ने रायगढ़ को अपनी राजधानी बनाया। 1680 ईस्वी में शिवाजी की मृत्यु हो गई। शिवाजी मुगलों के कैद से भागने के समय आगरा के नगर जयपुर भवन में कैद यानी नजरबंद थे और शिवाजी ने राज्य के प्रशासन के लिए केंद्रीय स्तर पर अष्ट प्रधान की व्यवस्था की थी। आगे राजा राम सोलह सौ नवासी से 1700 ईस्वी तक साहू के प्रतिनिधि के रूप में मराठों का नेतृत्व करता रहा। 1720 ईस्वी में साहू ने बालाजी विश्वनाथ के बड़े पुत्र बाजीराव प्रथम को पेशवा नियुक्त किया और maratha काल में सर सरंजामी प्रथा भू राजस्व प्रशासन से संबंधित थी। पानीपत की तीसरी लड़ाई 14 जनवरी 1761 ईस्वी को सदाशिव भाऊ के नेतृत्व में maratha सेना और अहमद शाह अब्दाली के नेतृत्व में अफगान सेना के बीच हुआ, जिसमें मराठे बुरी तरह से पराजित हुए थे। और अहिल्याबाई मराठों के होलकर वंश की शासिका थी। होलकर वंश इंदौर पर शासन करता था। तो साथियों, ये थे आज के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिसको हमने आप सभी को डिस्कस किया है। इसमें मुगल काल और मराठाओं से संबंधित महत्वपूर्ण फैक्टरियों को आप सभी के साथ डिस्कस किया गया है। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आगे की वीडियो में हम ब्रिटिश राज का अभ्युदय एवं प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का अध्ययन कर रहे होंगे। आगे की वीडियो का लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं और इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में लेटेस्ट और न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सभी साथियों का दिन शुभ हो।